होग अजय तो अब मैं paint करना start करने लगे हूं मैं ने green color लिया green मतलब बाएरड green. एलम औरıs फिंगर का half और एस फिंगर का have थो यह बाहर ना जाये उसकी practice करनी है इस तरह से और जिस तरह से क्या करते है अगर स्ट्रेट लाइन है तो ब्रश ट्रोक स्ट्रेट जाएगा अगर कर्व है तो ब्रश लोग भी जाएगा तो उससे जब आप पेंटिंग जब आपकी फिनिश हो जाएगी आप देखोगे न तो वह रेडी-mate लगेगी मु हमेशा ऐसे होते हैं जैसे स्ट्रेट लाइन है अब जैसे यह हाथ है तो मैं यह कर रहे हूं तो जब आप कंप्लीट होगा देखोगे तो आपको इतना अच्छा फीलिंग आएगा ना और अगर बाएचांस यह मैं ऐसे कर ना करूं ऐसे सीधा सीधा करूं तो वह देखने में अच्छी लगेगी बिल्कुल भी तो हमेशा जिस तरह से हमने लाइन की हुई है अब उपर की तरफ कर्व था हमारा थंप यहां उपर से कर्व है और यहां से ऐसे लाइन है तो अभी मेरे पास कर्व करने की जगानी है तो मैं यहां स्ट्रेट कर रहे हूं तो जो ब्रेश चाहिए पॉफेक्ट नहीं होगी तो सब गढ़बर हो जाएगा तो ऊपर की तरफ से कर्व कोशिश कीजिए लाइन से बाहर ना जाए नीचे भी आ रहे हैं तो फिर से कर्व कर्व ऐसे इस तरह से कर्व जैसे जैसे नीचे आते जाने नेरो हो रही है जगा तो हम सीधा ही म पेंट बाहर जा रहा है तो उसको बाहर ना जाने देने के दो तरीके है एक तो यह है कि यहां स्केल रख लीजे ठीक है ना तो उससे आपको पता चलेगा कि इसी लाइन तक हमने पेंट करना है स्केल उसको रोग रहा है दूसरी आप चीज क्या कर सकते हो जो मैंने वाशी आपको बताई थी वह वाशी टेप यहां चिपकालो ठीक है तो वह जो अगर आपका ब्रेश पेंट है वह टेप के ऊपर जाएगा और जब आप टेप उतारोगे तो यह लाइन एकदम स्ट्रेट आएगी वहीं से आप इधर कर सकते हो यहां टेप लगा लो यहां टेप आप लगा लो और पेंट अराम से करो और फिर जब पेंट फिनिश हो जाए तो वाशी टेप को आप रिमूव कर दो अभी यह एक फिंगर में हो गई है लेकिन यह एक कोट हुआ है अभी एक कोट जब होता है तो उसके नीचे का थोड़ा थोड़ा वाइट या ब्रश ट्र यह पेंट अच्छा लग रहा है कंँ अब FOR EG audi मैंने यह पेंट किया और मैं यह green paint और जो भी मैंने यहां पेंट किया है बेसिक koat first kode करूंगी. first coat करने के बाद मेरे को idea हो जाएगा मेरी painting ऐसी दिखेगी अब for example green मुझे अच्छा नहीं लग रहा तो first coat के बाद जब ये सूख जाए तो मैं इसके उपर कोई भी और color कर सकती हूँ मतलब मेरे पास अभी opportunity है color change करने की तो first coat is about an idea कि आपकी painting कैसी दिखेगी और it's also an opportunity to change your paint color अभी ये बीच की finger में मैंने सोचा है कि blue color करूँ तो blue color कर रहे हूँ अच्छे से पहले brush clean कर देना है क्योंकि अगर green color होगा तो blue की shade एकदम change हो जाएगे तो जब भी नया color choose करें मतलब start करें तो make sure कि आपका brush एकदम clean and clear हो time to time अपने जो mug आपने रखा है यहां का जो भी रखा है पानी का जिसमें आप brushes clean कर रहे हो time to time उसका पानी change करना है क्योंकि बार-बार brushes दोद होके वो पानी इतना गंदा हो जाता है कि फिर आपकी painting एकदम बरबाद हो जाएगे जब आप brush clean करोगे तो हर दो तीन colors के बाद make sure कि आप उसका पानी change करते हो तो इस तरह से roughly मैं अभी क्योंकि यह first coat है तो मैं इतना जादा अपनी lines और इन सब में तवज्जों नहीं दे रही हूं इस तरह से shape बस maintain करके रखनी है जहां curve है वहां curve ही लगना चाहिए straight lines नहीं आनी चाहिए अब यहां पूरा ऐसे curve है तो इस stage पे जब हमने first coat कर दिया आप तो आप इस stage पे visualize कर सकते हो कि आपकी painting कैसी दिखेगी एक idea हो जाता है and if you want to change your color yellow की जगा अगर आपको कोई और करना है green की जगा किसी की बी जगा तो बहुत easily second coat में आप वो change कर सकते हो color क्योंकि अभी इतना जादा dark नहीं हुआ झाल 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 अभी मैने क्या किया है यह सारा प्रिपेर कर लिया उसके बाद यह जो एकडम सीधी लाइन consider इसमें यहां बीच में एकड़म सैंटर में मैंने यह चोटा सा सिर्कल बनाया है विद अहेलब आफ दीस टेप यह मिर Blake dieser Sound is close type यह ताकि मैं एक आये बना सकूं आख बना सकूं तो अब हमें इस साइट के end starting point को इस side के end point तक एक ऐसे कर बनानी है और similarly नीचे तो एक पूरी आख बन जाएगी तो यहां से start करने try to make a curve अगर आपके पास कुछ circular चीज है तो आप उससे भी बना सकते हो पर यह सब skills भी जरूरी है इसी से curve बनाना आएगा तो आए को touch नहीं करना है मतलब circle को touch नहीं करना है and try to make जब तक आए सूख रही है हमारी तो तब तक हम यह फ्लाल मैंने सोचा है इस पर डॉट्स लगा लेते हैं रेड के उपर ग्रीन कलर के डॉट्स बहुत अच्छे लगेंगे तो वह लगाते हैं हर बार आपने डिप करना है क्योंकि अगर एक बार डिप करने के बाद दो या पेंट खतम हो जाता बैसिकली और डॉट्स बंते नहीं नीचे से बैक राउंड दिखाई लगता है तो हर बार चाहिए आप ब्रश का बैक साइड यूज कीजिए चाहिए ये यूज कीजिए हर बार आपको पेंट में डिप करना है एंड देन जस्ट मेंक डॉट और इसको प्रैक्टिस करना है कि हर डॉट के बीच में जो डिफ्रेंस है वो सेम होना चाहिए ये निके एक डॉट बहुत आगे है एक डॉट बहुत पीच है डिस्टन्स शुड भी सेम तभी वो एक सिमिट्री मेंटेन होगी और वो डिजाइन देखने में अच्छा लगेगा और ड डॉट की शेप भी सुंदर होनी जाहिए मतलब डॉट जैसा लगना चाहिए वो बिख्रा हुआ ट्राइंगल या कुछ और शेप नी होनी जाहिए जस्ट डिप एंड मेक डॉट डिप एंड मेक डॉट